हुआben kalian अब jeśli आपैंवने for question में series इसकी value में find out करने है ठीक है तो series क्या है series अे डिखो one upon two root one plus one root two plus one upon three root two plus 2 root three ठीक है तो इसको हम क्या करते हैं यह जितने भी oh हम इसके conjugate से हम इसको multiply कर देते हैं उपने चे ठीक है तो क्या जाएगा देखो 2 minus root 1 तो 1 ही होता है 2 minus root 2 से उपने इसे multiply कर देंगे और इसको भी इससे multiply करेंगे तो a square minus b square तो यह क्या जाएगा 2 का square 4 minus 2 plus फिर इसको भी conjugate से multiply करेंगे तो यहां पर क्या जाएगा 3 root 2 minus 2 root 3 upon देखो a square minus b square तो इसका square क्या हो जाएगा 18 minus 12 तो यहां पर आजाएगा 6 plus फिर अगली ट्रम क्या होगी इसके अगली वाली ट्रम होगी अब देखो a square minus b square ठीक है तो यहां पर आजाएगा 12 प्लस अगे वाली ट्रम क्या जाएगी इस तरह है अगे वाली ट्रम आजाएगी 5 root 4 minus 4 root 5 divided by 20 plus इसे तरह आगे वाली ट्रम आजाएगी इपने पास 6 root 5 minus 5 root 6 divided by 30 plus इस तरह से जो लास्ट ट्रम होगी क्या जाएगी यहां जाएगी 100 root 99 minus 99 square root of 100 divided by a square minus b square करेंगे इसके conjugate से multiply करके a square minus b square करेंगे तो वाएगा 990 ठीक है अब देखो अब इसमें हम द्यान से देखें तो 4 minus 2 कितना हो जाएगा यहां पर आजाएगा 2 ठीक है यहां पर आजाएगा 2 अब देखो अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं यदि यह 2 है इसको हम इस numerator में separately divide कर देंगे तो क्या जाएगा 1 minus root 2 by 2 plus इसको भी हम 6 है separately divide कर देंगे तो 3 root 2 by 6 minus 2 root 3 by 6 इसमें में separately divide कर देंगे तो क्या जाएगा plus 4 root 3 divided by 12 minus 3 root 4 divided by 12 इसमें भी separately divide कर देंगे तो 5 by 20 यह कितना हो जाएगा root 4 by 4 minus यहां पर क्या जाएगा root 5 by 5 plus इसको भी हम separately divide कर देंगे तो root 5 by 5 plus sorry minus यह कितना हो जाएगा यहां से root 6 by 6 इस तरह से ठीक है अब तो इसको भी हम separately divide कर देंगे इसमें तो यह कितना जाएगा देगो यह आ जाएगा अपने पास इसको 100 यह 10 कैंसल आउट हो गया तो square root of 99 divided by 99 minus यहां भी कितना जाएगा square root of 100 upon यह कितना जाएगा 99 से 99 इसमें द्यान से देखे हैं इसमें द्यान से देखेगा यह 2 से यह 2 टाइम ठीक है तो root 2 by 2 minus है यह plus है यह cancel out हो गया ठीक है अब देखो यह 2 से यह जाएगा 6 3 time यह 4 से यह 3 time ठीक है तो यह plus से minus cancel out इसी तरह यह जाएगा इससे 4 time तो root 5 by 4 तो यह से cancel out इसी तरह यह से cancel out इस तरह सरी drum cancel out होते जाएगी यहां तक ठीक है तो बच्ची क्या remaining term कौन से है first drum and last drum last drum क्या है यह square root of 100 कितना होता है 10 divided by 100 यह से cancel out 1 minus 1 by 10 यहनी की 9 by 10 थीक है तो इस का अंसर होगा 9 by 10 यहनी की 4th option is correct okay easy